के लिए इसने पहले से आपको दे रखा है ब्रेक-वन वैल्यू निकालने सबसे पहले बिल्कुल आसान अभी बताया था मैंने ब्रेक-वन वैल्यू कौन सा होता है जब सी एक्वल्स टू आरेक्स हो जाता है खड़ दो 5x plus 350 minus x square चल ठीक है एक तरफ करो इनको x square minus 50x 5x plus 350 equals to 0 minus का 45x plus 350x equals to 0 यहां तक समझ में आगया है क्या ठीक है अब पॉइंट निकाल लें तो एक्स इक्वल्स टू एक तो 35 हो गया और एक एक्स इक्वल्स टू कैन हो गया यह आपके पास कौन सी कंडिशन आ गई यह अमरे पास कंडिशन आ गई है ब्रेक इवन वैल्यूज इसे बेल्यूज बनाओ एक्स की इतनी वैल्यूज बनाओ एक्स की जहां पर आपको प्रॉफिट प्रॉफिट कब होगा जब आपका रेविन्यू जादा हो जाएगा सीधसीं Cup अ कि फिफटी एकस माइनश एकस स्क्वार है और यह फाइफएट स्वाइनस ट्रीफ्टि है फिफ्टि एक्स माइनस क्वार या तो इसको ओदर भीज दो या इसको इइवसा बिर दो जैसा भी शूटेबल करना चाहो कर लो इसको दर बेर देते हैं यहां चोड़ देते हैं पोजिटिव एक्से स्कार हुआ नेगरिटेव का 50 एक्स फिर पॉस्रेटिव का फाई एक्से यहां बनाया आते यह लिए देगो पीछ एक्स माइनस टेन और x-35 अब इस चीज को आफ थोड़ा सा ध्यान से समझदा जब भी मेरे पास ऐसी वैल्यू आती है जब भी मेरे पास ऐसी वैल्यू बनाती है तो मैं अपने क्या बनाता हूँ यहाँ पर मैं अपनी दो तरीके सल कर सकता हूँ क्या कर सकता हूँ दो तरहीके साफ कर सकता हूँ कहा से ले के कहा तक उठ हो सकती यह तेखो दो तरीके है आपके पास एक्सका जो वैल्यू है जब हम x-10 ले रहे हैं तो इन दौनों के लिए हम एक line बनाते है number 9 याद करो अपना concept है और x-10 के लिए मेरे पास value है x-35 के लिए value है तो मेरे पास दो critical point हो गया एक 10 हो गया और एक 35 मेरे पास point हो गया अब आप इनके बीच की कोई भी value इसमें put करके देखो तो मालो 10 के बाद यहां पर 11 आता है अगर मैंने 11 यहां put कि गया तो 11-10 positive बना और यह 11-negative बना यानि इस condition पर यह negative आएगा यहां negative आया तो यहां positive आएगा और यह पॉजिटिव आएगा यह अपनने शुरू में पढ़ा था six point four या five exercise में या फिस three में शायद बना अब याद 10 से लेके 35 के बीच में लाए करेगी हाना तो this is मेरा required interval यह मैं पहले आपको समझा चुका हूं आया समाज में ठीक है तो यह आपके पास profit गंड़ी एक्स की values कांसी होनी चाहिए जो 10 से greater 35 से less हो तो आपका काम बन जाएगा profit में तो मैं second के लिए लिख सकता हूं the values of x that profit that produce a profit दा वेल्यूज ओफ एक्स देट प्रोड्यूसेज अप्रॉफिट इस क्लियर है आपर थर्ड केज देखो लॉस लॉस कब होगा जब सी एक्स ग्रेटर आजाएगा आर एक्स से यानि जो पीछे कंडिशन तीने मेरी एक्स माइनस पैन और एक्स माइनस 30 यह पूरी की पूरी उल्टी हो जाएगी जैसे आपर लेस देन था ना यहाँ पर इस बार इस बार ग्रेटर देन हो जाएगा आप बैरक्लि लिख सकते हो इस चीज को यानि इस चीज से उल्टा यानि कि जब वैल्यू एक्स से एक्स की वैल्यू पैन से यहां पर greater है इस बार मैं यहां मान रहा हूं कि जब यह value जो इकस की value है वो 10 से क्या हो जाए 10 से less हो जाए और 35 से less थी अगर x की value जो है 35 से less नहां आके 35 से greater आ जाए उस condition में आपको क्या हो जाएगा loss हो जाएगा एक लिए तो यह आप directly झाल झाल